हालो दोस्तों मैं संजय तिवारी आप लोगों का अपने योट्यूब चैनल तिवारी टेस्ट गार्डन पर हवदिक स्वागेट करता हूं मेरा आज के वीडियो होने जा रहा है तुल्शी प्लांट के उपर ये देखिए तुल्शी जी का प्लांट है इसको इंग्लिस में बैसिल प्लांट भी कहा जाता है तो इसी के उपर आज का हमारे वीडियो बेश्ट होने जा रहा है हमारे धर्मों के मताबिक ये बहुत ही स्कत्राइब कोई विष्ण पुराणं की बिसे प्राई प्र में पुडधुत किया गया है देसे पतन पुराण उस्ष्ण पुराण गरूर पुराण इत्यादी में इसका पूरा वीवरन है यह प्राज़ क्āकिशन प्रॉक्णी ayam 예 रोम द्वऺ सियां मुर्त्विकर भें इसलिए अगर आप संपूर्ण जनकारी चाते है तो मेरे वीडियो तो इसकिप मत करिएगा, सुरू से लाश्ट तक देखिएगा, नहीं तो आप मुख्य और इंपोर्टेंट जानकारी से आप बंचीत रह जाएएगे, तो विवर्स ये तुल्सी जी का पोधा हर घर में प्राया लगाया जाता है, हमारे माननेताओं के अनुसाद, तुल्सी ज को लगाये, तो गुमार की डिल लगाना चाहिए और तुल्सी के पोधे को किस दिसा में लगाएं ये भी बहुत ंपर शूंहीं तो तुल्सी के पोधे को आप conect के कौन पर लगाये या तो तो तुल्सी जी आपके लिए बहुत ंलाफ़कारी रहेंगी, ऐसा माना जाता है कि तुल्सी के पोधा लगाने से घर में harmful जो बेक्टेरिया होते हैं और जीवारू होते हैं वो घर में प्रवेश नहीं कर पाते हैं ना तो जीवारू बेक्टेरिया प्रवेश कर पाते हैं और नहीं नकरातमक इनर्जी प्रवेश कर पाती हैं इसलिए तुल्सी जी को लगान तो दर्वाजे के दहिना साइड में तुलसी जी का इस्थान दीजिये तुलसी जी को छट पर नहीं लगाना चाहिए चट पर लगाने से पाया कबूतर, घर में घुंशले लगाना चलू कर देते हैं और उत्तर निसा से चीटिया निकलती हैं जो कि अच्छा नहीं माना गया है इसका तो मैं अनुभव कर लिया हूँ क्योंकि मैंने पहले छत्तर लगाया हुआ था तो मैंने देखा कि ये सब लक्षन उटाये जा रहे हैं और अध्यान से जब मुझे पता चला तो मैंने इसको नीचे में सीट कर दिया इसलिए आप घर के अंदर छत्ते मत रखिए हमेशा नीचे रखिए अपने दर्वाजे के दाहिने साइड में या आंगन बड़ा है तो आंगन के मद में भी रख सकते हैं आंगन के उतर निशा में या पुरवतर निशा में भी रख सकते हैं और तुल्शी जी को समी के नजदिक मत रखिए और 시weling के नजदिक तुलसी जी को रखना वर्जित किया गया है आझा, तुलसी जी के हर एक firm में हम लोग इसको use करते हैं जैसे तुलसी जी के तने का फुट लोग, हम लोग तूलसी माला के रुप में करते हैं तुल्शी जी का माला अधात्मिक रुप से बहुत ही सरफस्ष्ट माना गया है यदि आप तुल्शी जी का माला धारन करते हैं तो उसे आपके हिर्दे में बहुत ही सांती मिलती है और तुल्शी जी के माला से विश्रु भगवान का शिर्गाम चंदर जी का और किष्णी जी का जाप किया जाता है तो इसलिए तुलसी जी के माला को आप यूज कर सकते हैं जाप करने के लिए और तुलसी जी के पतों का भी विसे समातो है तुलसी जी के वीज का भी विसे समातो है तुलसी जी का वीज जो है आप उसको तोर सक तुलसी जी के पत्सों को दो करके और निगल करके पनी पी लीजिए तो यह आपती लिए बहुत ही फाईदय मनड रहेगा। जान लेते हैं कि तुलसी जी की उत्पत्ती कैसे हुई तुलसी जी की उत्पत्ती की कहानी जलंधर से जुड़ा हुआ है एक बार की बात है कि जब सेव जी इंद्र देव के साथ में जुद्ध कर रहे थे तो इतने क्रोधित हो गए थे कि अपना उनको तीसरा नेत्र खोड़ आलग को शुक्रा चार्ज को दे दिये थे जो कि देत और अशूर के गुरू थे तो उन्हों ने उनका पालन पोशन किया और बाद में वो अशूरों के राजा हुए तो जलंधर सिवांस थे इसलिए उनके अंदर अपा और सक्ति थी और उनकी साधी काल नेमी जो अशूर था उसकी लड़की से हुआ था उसका नाम था ब्रिंदा ब्रिंदा विश्णु जी की बहुत परम भक्त थी उनकी उपासक थी तो ब्रिंदा की शक्ति और जलंधर की सक्ति ये दोनों मिल करके जलंधर को अपराजे बना दिया जलंधर ने आकरमार करके विश्णु लोग को ज विष्यूजी ने क्या किया कि जलंधर का रूप धारन करके बिरिंदा से मिलने के लिए पहुँचे जलंधर के वेस में तो इसे बिरिंदा की पती वरता धर्म नष्ट हो गया और जब पता लगा विष्यूजी को कि जलंधर मारा गया तो वो अपने असली रूप में कि वो उनकी विष्णु जी की भक थी और विष्णु जी ने उनके साथ में चल कर लिया तो इसलिए प्रोधित होकर के विष्णु जी को श्राप दिया कि आप पत्थर में परिवर्तित हो जाएंगे तो विष्णु जी पत्थर के रूप में परिवर्तित होगे जो कि सालीग लोगन्ड़क नदी में सलिग्राम मिलते हैं उस रूप में प्रगत हुए शालीग्राम विश्यु जी का एक शुरूप मना जाता है तुलसी जी की उत्तपति विरिंदा के वस्न से विश्यु जी के बरदान से हुई और शाली ग्रम्स का से तुर्सी जी जी को उख्याट लिये उसे पोर्ट में तुर्शी को प्रकाररें putra G टुल्सी को जैसे लिए प्राइब हरी पासे को नहीं इने टोड़ना चाहिए इसके बाद में एम डेन तोड़ना करतें हैंसी ना oversight प्रसाद के रूप में तुल्षी को शीराम चंद्री जी को और कृष्णिक की नेगे तुछ cdl का उप्यों की लिए इसके बाद में 20% गाए का सड़ा हुआ एक साल पूराना खाद ले लीजिए उसमें वर्मी कमपोस्ट ले लिए इस तरह से मिक्स करके और मिटी बनाईए तुलसी जी को लगाने के लिए दोमट मिटी भुरहुरी मिटी तुलसी जी के लिए बहुत ही उपयुक्त रहता है और ड्रेनेज सिस्टम अच्छा रखिए ताकि पानी ठहरे ना अगर पानी ठहर अच्छा तुलसी जी को अब फटिलाइजर क्या देना है तुलसी जी के लिए औरगनिक फटिलाइजर यानि जैविक खाद दीजिए तुलसी जी को एक साल पुराना गाई के गोबर का खाद हो तो वह दीजिए आप इसके बाद में अगर आप किचन वेस्ट से और गाड़ मैंने कली डाला था, इसमें देखी, यह केले के छिलके के खाद हैं, केले के छिलके को सुखा करके, आप या तो इसको पीस लीजिए, पाउडर बना लीजिए, और फिर तुल्सी जी में उनको दीजिए, इसके अलमा आप चाय का भी कमपोस्ट दे सकते हैं, चाय पीने के पर हरियाली बनी रहे, इसलिए आप एपसन सॉल्ट को भी एस्प्ले कर सकते हैं, और तुल्सी जी के जड़ों में दे सकते हैं, आदा चमच एक लीटर पानी में एपसन सॉल्ट डाल लीजिए, और उसको गोल करके तुल्सी जी के उपर एस्प्ले करिए, तो बहुत ही सेमिसेड एरिया में भी आप लख सकते हैं, जैसे कि 3-4 घंटे धूप अगर आए और बाकी छाओं में आप लख सकते हैं, अब हम बताने जा रहा हैं तुल्सी जी के और शदिय फायदे, आज कर तुल्सी जी के पत्तों से, तुल्सी जी के बीज से, एलो पैथिक, होमियो पैथिक और युणानी पद्धती में दवाओं के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो तुल्सी जी के बहुत ही चमतकारी और अनेकों फायदे हैं, जिसमें कुछ मुख्य फायदे हैं, तो अब हम बताते हैं कि तुल्सी जी के और सधीय गूण क्या हैं, तनाव में तुल्स सेंटर फर वायो टेक्नलोजी इंफरमेशन द्वारा प्रकासित एक सोध में बताया गया है कि इसमें एंटी एस्ट्रेस मुण होते हैं, जो एस्ट्रेस से आराम दिला सकती हैं, तुल्सी के पत्ते हमारे शरीर में कौर्टिशोल हार्मोन की मत्रा को नीमित कर सकते हैं, जो लोग परती रोज़क छंता को बढ़ाता है, यानि आपके अंदर लोगों से लड़ने की छंता बढ़ जाती है, तुल्सी के पत्ते खाने से आपके अंदर इमून सिस्टम की कारण प्रणाली को बेहतर करने में मदद मिलता है, इन गुरों के कारण तुल्सी को अस्थामा जैसी बीमारीयों को उपचार करने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है, वहीं तुल्सी के लाव सरदी जुकाम बुखार जैसी समस्याओं से आराम पाने के लिए भी किया जा सकता है, वजन कम करने के लिए तुल्सी बहुत ही उप्योगी है, अगर कोई वजन कम करने की कोशिश कर रहा है तो ब्याम और सही खान पान के साथ में तुलशी के रस से फाइदे उठा सकते हैं दरसल लैब में चुहों पर किये गए रिसेर्च में 250 ग्रम तुलशी के रस को आठ हपतों तक रोज दो बार पीने से मुटापे से ग्रसित चुहों के वजन में कमी देखी इंडियन जन्रल ऑफ क्लिनिकल बायोमेट्रिक के द्वारा किये गए इस रोट के अधार पर यह कहा जा सकता है कि तुलशी के रस के फाइदे पुरे सरीर का वजन नियम आई और सरीर के इंसुलीन को नियंतरर करने में शाहिक होते हैं अगला फाइदा है कि मुह के स्वास्त में तुलशी के रस पीने से बहुत फाइदा होता है तुलशी पीने से फाइदा यह है कि यह मुह को साफ रखने में भी मदद मिलता है अपने एंटी वेक्टेरियल गूर के कारण तुलसी मुह से आने वाली बद्गू, पाइरिया और मसूरों से जुड़ी अन्य बीमारियों को ठीक करने में मदद कर सकते हैं एक अध्यान के अनुसार पता चला है कि तुलसी में एंटी माइक्रोबियल गूर होते हैं यह गूर मुह को बेक्टेरियल संक्रमन से बचाई रखने में मददगार हो सकता है साथ ही यह प्राकर्तिक माउथ फ्रेशनर का भी काम करता है इसलिए तुलसी के रस का आप सेवन करें तो बहुत फाइदा होगा आखों के लिए तुलसी के रस फाइदे मंद है कंजेक्टिवाइटिस से पीडित आखों के लिए तुलसी के पत्तों का उपियोग किया जा सकता है कई सोधों में इस बात का जिक्र किया गया है कि इसकी उपियोग से कंजेक्टिवाइटिस की समस्या से आराम पाया जा सकता है अगला फाइदा है कि सिरदर्द में तुलसी के पत्ते खाने से बहुत फाइदा होता है चाय में अगर कुछ तुलसी के पत्ते को मिला दें तो उसका असर दुगना हो जाता है NBCI दोवारा प्रकासित सूध में यह पाया गया है कि तुलसी के गूल सिर्ख के दर्द को कम करने में मदद करता है यसलिए आगे से अगर आपको सिर्दर्द हो या किसी अन्य भाई को सिर्दर्द हो तो आप तुलसी का चाय पीजिये और उनको भी सला दीजिये कि वो तुलसी का चाय पिया करें हिर्दय के लिए तुलसी के रस बहुत फाइदे मन्द है जब बात benefit of तुलसी की हो तो हिर्दय को स्वस्थ बनाने के लिए भी मदद कर सकी है बताय जाता है कि तुलसी में काडियो प्रोटक्टिव गौन पाए जाते हैं इन गौन्हों के कारण तुलसी दिल को स्वस्थ कर हिर्दय रोगों को दूर रखने में मदद करती हैं वहीं 스트reç के कारण होने वाले हिर्दय रोग से बचाने में भी तुलसी का अरप उपयोगी साबित हो सकता है इसलिए तुलसी का रस पीने से हिर्दे रोक के खत्रे को कम किया जा सकता है अगला फाइदा है कि गले के खरास से अराम दिलाता है तुलसी का उपयोग सदियों से गले को स्वस्त रखने के लिए किया जा रहा है गले में खरास, फ्रू या common cold के कारान हो सकती है जिसके पीछे वाइरस या बेक्टेरिया तहांत हो सकता है ऐसे में इन वाइरस और बेक्टेरिया को मारने की छमता के कारण तुल्सी का रस बहुत ही फाइदेमंद है इससे लेने से गले की खारास से अराम मिल सकता है आजकर कई कफ सिर्फ बनाने वाली कंपनियां भी इसका उप्योग कर रही है बताया जाता है कि यह फेपड़े में जमे कफ को निकालने में भी सहाइक होती है तुल्सी कैंसर में भी बहुत लबदाएक है तुल्सी के रस लेने से कैंसर की दोकिंग को कम करने में कुछ हट तक मदद मिलता है बेग्यानिकों का काना है कि तुल्सी के रस में रेडियो पर्टेक्टिव गून होते हैं जो कि सरीर में पनपने वाले ट्यूमर सेल्स को खतम कर सकते हैं इसके अलामा तुलसी में यूजेनाल भी पाया जाता है जिसमें एंटी कैंसर के गुण होते हैं साथ में तुलसी में समारेनिक एसिड, एपीगेनिन, लिटोनिन और माइटरेनल जैसे जरूरी फाइटो केमिकल्स होते हैं जो भीगिन परकार के कैंसर से लड़ने में मदद करते हैं डाइविटीज में बहुत लगदाएक हैं तुलसी अगर कोई मदुमेह के घरेली उपचार के बारे में आप से पूछता है तो आप उन्हें तुलसी का उपयोग का सला दे सकते हैं इसमें मवजूद एंटी डाइविटीग गुणा के कारण रोज सूबा तुलसी का पानी पीने के फाइदे मदुमेह को नियंस्थ करने में सहाइक हो सकते हैं इसके अलामा तुलसी में हाइपो-गलाइसेमिक बूर होते हैं जिसके कारान सरीर में बलड सुगर को नियंतर करने में मदद मिलती है कबज में तुलसी बहुत फायदे मंद है पेट से जूरी कई समस्याओं से आराम पाने में तुलसी लबडाइक हो सकती है तुलसी के बीज के फायदे कबज में रहात पाने के लिए प्रेयोग कर सकते है इसके लिए एक गिलास गुन-गुने पानी के साथ में दो गरम तुलसी के बीज का सेवन किया जा सकता है वहीं तुलसी के पतों का फायदा पेट से जूरी अन्य समस्याओं जैसे आपच अलसर में अराम मिल सकता है लिवर के लिए तुलसी बहुत फायदे मंद है एक बेगानिक रिसेर्च के दवरां तुलसी में हेट्टो प्रोटेक्टिव गुन पाये जाते है यह हेट्टो प्रोटेक्टिव गुन के चलते लिवर को नुपसान होने से बचायदा सकता है इसलिए खराब लिवर से पीडित चुहों को तुलसी का सेवन कराया गया तो इसके बाब में बहुत ही सकराफमक परिवर्तन नजरा है इसलिए लिवर के लिए भी तुलसी बहुत उपयोगी है अरक्त वाहिकाओं के लिए तुलसी का उपयोग करें अरक्त वाहिकाओं की कालटोणाली को वेतर करने में भी तुलसी बहुत ही उपयोगी है इसमें vascular protection गून होते हैं जिनके कारण या अलक्त वाहिकाओं को स्वस्त रखने में मदद करती हैं वहीं खुन को गारा होने से बचा कर या सरीर में खुन के प्रवाह को सही बनाये रखती हैं या गारे फुन को पतला करके स्टोक होने के खत्रे को कम करने में सहाइक होती हैं अगला फायदा यह है कि सुजन को कम करने में तुलसी सहाइक हैं सुजन को कम कर लिए के लिए तुलसी का उप्यों किया जा सकता है इसके पीछे तुलसी में मौझूद एक खास तरह का एसिड काम करता है जिसका नाम है हरसेलिक एसिड में एंटी इंफ्लेमेंटरी गुन होते हैं जो सुजन को कम करने में मदद करते हैं इस गुन के कारण यह कई इंफ्लेमेंटरी डिजिज जैसे ऐलर्जी अस्थमा टीसू में सुजन इत्यादी से अराम दिलाती हैं जड़ते हुए बालों के लिए तुलसी फायदे मंद हैं तुलसी की पतियां हेर फालिकल्स को फिर से सक्रिये कर बालों को जड़ने से बचाती हैं साथ ही बालों को जड़े से मजबूत बना सकती हैं, इसके अलामा scalp को ठंडा करती हैं और blood circulation को बेहतर करती हैं, एलोपेशिया के घरलू उपाई के रूप में भी तुलसी का उपयोग करने से फाइदे मंद होता है, अगला फाइदा है तुचा के लिए तुलसी डॉप के करना गया है कि तुलसी के essential oil की मदद से एकने के समश्या को कम करने में मदद मिलते हैं, वही तुचा से जुड़ी अन्य गमीर समश्याओं जैसे एकजीमा, तुचा पर लाल और खुजलीदार चकते से आराम के लिए तुलसी फाइदे मंद साबित हो सकती हैं, क्योंकि कारण oxidative stress होता है और तुलसी antioxidant के गुण के लक्षणों से इससे कम करने में साइक होती हैं, अब तुलसी जी को किस तरह से आप प्रयोग कर सकते हैं, यह भी हम थोड़ा जान लेते हैं, तुलसी के पत्तों को खाली पेट चबाया जा सकता है, इससे पहले इसे पानी से अपनी फ्लेवर दही में आप तुलसी के पत्ते को मिला सकते हैं, इससे डिस का स्वाद बढ़ जाता है और जरूरी पोशक पत्तों भी मिलते हैं, खाना बनाते समय आंत में तुलसी के पत्तों को मिक्स करने से इससे खाने में अनोका स्वाद आएगा और साथी खाने के मनम मौक खुश्मू भी आएगी जूस या मॉक्तल में भी तुल्सी के पतों का इस्तेमाल कर सकते हैं तो देखा विवर्स तुल्सी जी के कितने चमतकारिक और सधीय फाइदे हैं आप इनका सेवन करिए और स्वस्तला उठाइए और यह कोई भी मेडिशनल प्लांट जो हैं आप उनको यह मत समझे कि यह 100% आपको उस बीमारी से सुरक्षा परदान कर देंगी जब कोई भी बीमारी असा दे यानि कि लास्ट स्टेज में हो जाता है उस समय कोई भी और सधीय पोदों का अगर आप यूपियो करते हैं तो उतना कारगोर और फाइदे मन नहीं होता है आप इसको preventive measure और protective measure के तोर पे आप ले सकते हैं अगर पहले ही इस्तेमाल करें तो जो हमने बीमारीयां आपको बताया इसमें बहुत ही लावकारी होगा और उन बीमारीयों से आप बच सकते हैं इसलिए तुलसी जी का आप 7 किया करिए और घर में जरूर अस्थान दीजिए तो से रिलेटेड, medicinal plant से रिलेटेड, fertilizer से रिलेटेड, fruit plant से रिलेटेड, याने हर तरह के plant और fertilizer से रिलेटेड मैं वीडियो अकसर लाता रहता हूं तो आप मेरे चैनल से जुड़े रहें फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए topic के उपर तक तक के लिए नमस्कार जैहिन बंडे मातरू